अस्सलाम dear students, I am Mohammad Atif Bajwa, lecturer computer science from Punjab College Gujar Khan campus. जैसे कि आपको पता है कि आपकी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं ट्वेंटी अप्रैल से, तो उसको आपने कैसे कंडक्ट करना है, कैसे उसका हिस्सा बनना है, तो उसका ज़रा तरीक़ाकार देख लें। प्ले स्टोर में जाएंगे, वहाँ से Google Classroom डाउनलोड करेंगे, ठीक है। मैंने की हुई है, दैट्स वाई मेरा ओपन आ रहा है। आप इंस्टॉल कर लेंगे, ओपन करेंगे, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। गेट स्टार्टेड, आप जो अपना जीमेल यूज़ करना चाहते हैं, जो आपने प्रोवाइड किया हुआ है टीचर को, ठीक है, ओके, सही है। उसके बाद आपके पास नेक्स्ट जो इंटरफेस आएगा वो आएगा कि आपने क्लास कैसे ज्वाइन करनी है, ठीक है। ये ओपन हो जाएगा अभी, जैसे ही ओपन होगा हम नेक्स्ट क्लास ज्वाइन करेंगे, ठीक है। ये हम क्लासरूम में गए, यहाँ पे ये ज्वाइन क्लास, ठीक है। कोड, कोड हमें ईमेल आया हुआ है, हम अपनी ईमेल जो ये वाली ईमेल है जिस पे ये अकाउंट है, हम वो अपनी जाके ईमेल चेक करेंगे, ठीक है। ईमेल चेक करेंगे, ये हमें टीचर ने ऐड किया हुआ है, ठीक है। ज्वाइन करेंगे इस पे, हम क्लासरूम वाली ऐप्स ओपन करेंगे, यही अकाउंट रखेंगे, ओके करेंगे और हम क्लास में इनरोल हो जाएंगे। इसी तरह सारे टीचर्स हमें इस तरह ईमेल सेंड करेंगे और हमने ज्वाइन करना है और इस तरह क्लास में हम इनरोल हो गए, ठीक है। ये हम intro to class, intro to C plus plus में इनरोल हो गए। अब ये हमारे पास इंटरफेस है, ये लेफ़्ट साइड पे इसमें क्लासेस आ जाएंगी, जिस तरह intro to C plus plus है, अगली कोई मैथ की आपकी होगी, इस तरह वो सारी क्लासेस यहाँ आ जाएगी। उसको अगर हमने इकट्ठा देखना है तो इस तरह यहाँ चार पाँच छः आ जाएंगी, ठीक है। अब आपने अपनी क्लास को कैसे यूज़ करना है, आप ये क्लास में गए, यहाँ पे ये स्ट्रीम है, ये आपका नोटिस बोर्ड है, ठीक है, जहाँ पे टीचर आपको नोटिस भेज सकता है, कोई क्लास के बारे में, कोई हेल्पिंग मटेरियल, कुछ भी, ठीक है। क्लास वर्क में क्या होता है कि जो आपका पहला टॉपिक है उसके बारे में क्या क्या अपलोड हुआ है। ये पहला टॉपिक आपने फ़र्ज़ करो ऑनलाइन पढ़ा है, ऑनलाइन कैसे पढ़ेंगे वो मैं बताता हूँ। तो ये लेक्चर वन, ये उसकी पीडीएफ फ़ाइल है, वो आपने डाउनलोड कर ली, ठीक है। दूसरे नंबर पे असाइनमेंट अपलोड हुई हुई है, ठीक है। असाइनमेंट कुछ इस तरह के फॉर्मेट में अपलोड होगी, लेक्चर इस तरह के फॉर्मेट में होगा। डाटा टाइप्स की असाइनमेंट, असाइनमेंट क्या है, व्हाट आर डाटा टाइप्स, ठीक है। आप पीडीएफ फाइल में या वर्ड फाइल में आप टाइप करोगे, उसे पीडीएफ में कन्वर्ट करोगे, यहाँ पे उसे अटैच करोगे फाइल को, ठीक है, और वो यहाँ पे क्या कर दोगे, मार्क एज डन करके सेंड कर दोगे, ठीक है। यहाँ पे अगर कोई कमेंट करना चाहते हैं तो कर दें, ठीक है। ऐसे आपने असाइनमेंट हल करनी है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि क्विज़ कैसे होगा। क्विज़ की आपको मेल आएगी, ठीक है। फिर मैं ये स्ट्रीम में समझाता हूँ इसमें क्या नोटिस आए हुए हैं, ठीक है। ये क्लास वर्क की समझ आ गई ना, हर टॉपिक की अलग होगी। पहले पहले क्लास का टॉपिक था ये, वो ही अगला क्लास होगा कि हमने डाटा स्ट्रक्चर समझना है, उससे अगला हर किसी की अलग होगी। अब क्विज़ कैसे देना है, क्विज़ की आपको मेल आई होगी, ठीक है, हर स्टूडेंट को आई होगी, ठीक है, ऐसे करके मेल आई होगी, ठीक है। फुल आउट फॉर्म, ठीक है। आप ब्लैंक क्विज़ आपके सामने आया हुआ है, आप उसको ओपन करेंगे, ठीक है, तो वो आपसे एक्सेस मांगेगा, तो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है।
तो जैसे ही ओपन होगा आपके सामने क्विज़ आ गया, ठीक है। अब ये एक ही मैंने क्वेश्चन रखा हुआ है, ये ज़्यादा भी होंगे, ठीक है। सी प्लस प्लस क्या है, आप उसको सबमिट कर देते हैं। जैसे ही सबमिट कर देंगे वो वहाँ पे चला जाएगा, ठीक है, और अपना आप व्यू स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। इसका क्योंकि मैंने इसमें अभी वो चेक नहीं रखा था तो इसलिए ज़ीरो बाई ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे होगा, ठीक है, आपका क्विज़ ऐसे कंडक्ट होगा। क्विज़ क्लियर हो गया। अब हम देखते हैं कि हमने उसमें ये हमारे पास हमारी क्लास थी, ठीक है। अब उसमें हमने ऑनलाइन क्लास कैसे लेनी है, जो हम मटेरियल अपलोड होगा, ये देखो लेक्चर वन का असाइनमेंट हमें मिल गई, जो ये यहाँ पे भी वही चीज़ें आ रही हैं, ठीक है, वो सारा कुछ यहाँ होता जाएगा। अब टीचर ने हमें कहा है कि आपकी क्लास स्टार्ट होगी इसके ऊपर, ठीक है। अब उसके लिए हमें नई ऐप चाहिए, ये आपके टीचर आपको मैसेज कर देंगे। उसके लिए अब हमें नई ऐप चाहिए, वो ऐप कौन सी है, वो है गूगल मीट। आपने क्लासरूम इंस्टॉल कर ली, यहाँ पे आप आएंगे गूगल मीट पे, ठीक है। गूगल मीट यहाँ पे आप लिखेंगे गूगल मीट, ठीक है। तो ये हमारे पास गूगल मीट आ गई, सही है। इसको आप इंस्टॉल कर लेंगे, मेरी इंस्टॉल है तो मैं ओपन कर लूँगा, ठीक है। तो इंस्टॉल करने के बाद आप अपनी वो उसमें चले जाएं, गूगल क्लास में चले जाएं, ये लिंक मिला हुआ है ना, इसको क्लिक करें। देखो वो पूछ रहा है मीट पे खोलूँ या क्रोम पे खोलूँ, मैं कह रहा हूँ मीट पे खोलें जस्ट वंस, ठीक है। जैसे मीट पे ओपन होगा आपने दोनों चीज़ें अलाउ कर देनी है, आपका कौन सा अकाउंट है उससे आपने लॉगिन हो जाना है, ठीक है। तो ये आपको गूगल मीट के इंटरफेस पे ले जाएगा, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पे आ रहा है ना, ये कोड आ रहा है, ठीक है, आस्क टू ज्वाइन, ठीक है। आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप टीचर के साथ कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो फिर आपकी क्लास स्टार्ट होगी। इस तरह सारे स्टूडेंट्स को क्या होगा, जो जो टिक करता जाएगा वो उस क्लास में एंटर होता जाएगा और आपकी ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। I hope कि आप लोगों को ये इजीली समझ आ गया होगा, ठीक है। फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो ये आपका क्लासरूम है, ठीक है। इसमें आपको मैंने समझा दिया क्या क्या चीज़ें आती हैं और क्विज़ कैसे कंडक्ट होगा, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़।